टॉपिक है circular motion of a car on level road. Level road यानी आप एक कार चला रहे हैं और कार एक Level road है, मतलब ढलान नहीं है रोड पे, और रोड ऐसी Level road है और सर्कुलर मूव, मूव कर गई है, ठीक है। तो देखिए हमने कहा ये Level road है, मतलब लेवल का मतलब इसमें ऊपर ढलान नहीं है, ये Level road है, ठीक है। और सिंपल सी बात, इसका सेंटर इधर कहीं होगा, क्यों? और मैं मान लेता हूं इसके मिडिल पॉइंट से ये सेंटर, ये रेडियस में आर मान लेता हूं, स्मॉल are मानता हूं, reaction force small capital R मानेंगे, ये आर इसकी रेडियस है। अब देखो ध्यान से, ये कार है। अब आप कहेंगे कार ऐसी होती है, बना लो तुम ही डायग्राम बना लो। ये कार है, ठीक है, ये कार ऐसे आप चला रहे हैं, ऐसे ये पहिए इसके लगे हैं, ठीक है, हम कार नहीं बना पाएंगे, सिंपल सी बात है। देखिए वैसे तो दोनों पहियों को देखो, दोनों पहियों, पहिए जब कार के होंगे तो वो सड़क को दाब रहे होंगे, तो दोनों पहिए का रिएक्शन फोर्स ऊपर एक्ट कर रहा है। तो मैं दोनों, दोनों पहियों के बजाय मैं कार का ही रिएक्शन फोर्स ऊपर एक्ट करा दूं, कोई दिक्कत है? और इसका, इसका जो वेट नीचे एक्ट करा दूं, कोई दिक्कत? अब देखिए, अब आप डायग्राम अपने हिसाब से बनाइएगा, जैसे बुक में कहीं कहीं पर दोनों पहियों का रिएक्शन फोर्स भी दिखाया है और मिडिल उसका रिजल्टेंट भी दिखाया है, तो मैंने पूरा दिखा दिया। अब बताइए, कार जब टर्न करेगी ये इस प्रकार से, तो रिएक्शन फोर्स किधर एक्ट करेगा? सेंटर की तरफ, सेंट, सेंटर की तरफ या सेंटर से दूर? सेंटर की तरफ क्यों काम करेगा? किधर लगेगा फ्रिक्शन? सेंटर की तरफ, यानी आर तो एम जी हम लिखे दे रहे हैं फिलहाल। अच्छा सुनिए, कार को जब आप मूव कराते हो तो जब सर्कुलर ट्रैक पे घूमती है कार, तो कार भागती किधर की तरफ है? मतलब सेंटर तरफ भागती है, बाहर की तरफ वो स्लिप करती है? सेंटर तरफ भागती है मैडम। जिस समय आप बिल्कुल बहुत स्पीड से टर्न करोगे ना, तो भागेगी सेंटर से बाहर तरफ, गिर जाएगी बाहर जा करके, सेंटर तरफ नहीं भागती है, वो बाहर तरफ भागती है। तो बाहर तरफ भागती है नहीं, बाहर तरफ उसके ऊपर कौन सा फोर्स काम करता है? सेंट्रीफ्यूगल फोर्स काम करता है, यानी बाहर की तरफ काम करता है M V square upon R, have you got it? और जो फ्रिक्शन फोर्स है म्यू आर, वो अंदर की तरफ काम करता है। समझ में बात नहीं आई है? अब म्यू को तो म्यू के लिख दो, चाहे जो लिख दो, ठीक है। अब आपकी कार गिरे ना, स्लिप ना करे, तो क्या मैं कह सकता हूं कि ये फ्रिक्शनल फोर्स इससे बराबर हो या इससे बड़ा हो? छोटा नहीं होना चाहिए, कह सकता हूं ना। यानी कि अगर हम कह दें कि car moves विदाउट स्लिपिंग, विदाउट स्लाइडिंग कहें, स्लाइडिंग, तो क्या मैं कह सकता हूं जो फ्रिक्शनल फोर्स है वो आपके सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के या तो बराबर हो या बड़ा हो, कह सकता हूं मैं? भाई प्रैक्टिकली समझिएगा, अगर आपको सेंटर की तरफ बांधे कौन रहा? फ्रिक्शन। अगर फ्रिक्शन नहीं होता तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स तो आपको बाहर फेंक देता। प्रैक्टिकली समझिएगा, कार को भूल जाइए, अगर कोई सर्कुलर पाथ में कोई इस प्रकार से कोई, कोई डिस्क घूम रही है और उसके ऊपर आप बैठ जाइए तो आप किधर की ओर भागेंगे, सेंटर की तरफ या दूर की तरफ? हैं? तो, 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 तो अभी, तो अभी, तो अभी आप कार को काहे अंदर तरफ कर रहे थे, कार भी दूर तरफ भागेगी। तो अगर वो सेंटर तरफ चाहते हैं तो आ, आपका जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है वो इससे कम होना चाहिए, बराबर हो जाए चलेगा, मतलब जरा सा भी कम हो जाएगा, अगर ज़्यादा हो जाएगा तो फिर भाग जाएगी गा-, गाड़ी। यानी कि म्यू आर हो गया M G is greater R equal to M V square upon R. M से एम कट गया, आर को इधर ले आओ, तो mu M mu G R is greater R equal to V square. अच्छा, इसको ऐसे कहते हैं V square less R equal to mu G R, यानी कि आप सुनो ध्यान से, less R equal to mu G R, तो V is less R equal to under root mu G R लिख सकते हैं। यानी कि अगर maximum speed when car can turn, slip ना करे, कार टर्न कर जाए, वी मैक्स कितनी होनी चाहिए, under root mu G R. मतलब ये आपका इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, this is important for numerical purpose. Have you got it और नॉट? अगर इससे कम हो जाए, अगर, अगर इससे ज्यादा कर, ये मैक्सिमम है, अगर आपकी if velocity of car is greater than V max, अगर कहीं से ज्यादा हो गई तो ये स्किड कर जाएगी, स्किड, स्किड मतलब स्लिप कर जाएगी। समझ में बात आई कि नहीं आई? अब ये फ्रिक्शन मिलता कहाँ से है? फ्रिक्शन मिलता है टायर और सर, उसके बीच का जो फ्रिक्शन होता है। कभी टायर मेरी खोपड़ी तरह गंजे हो जाते हैं, मतलब टायर को गंजे कहा जाता है ना, इसलिए मैं कह रहा हूँ। तो इस प्रकार से ये, ये आप, हम्म, हाँ, ज-, वजह जो भी उसमें हो, फ्रिक्शन मिलने की वजह जो हो, उसमें खांचे बना दिए जाते हैं, वो अलग की बात है। तो ये है कि किसी भी circular level road, level road, यानी कि क्या मैं कह सकता हूं कि भाई इसमें कुछ चेंज हम कर सकते हैं? इसमें कुछ नहीं चेंज कर सकते हैं। म्यू कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है, ठीक है, जी फिक्स है वहां का, आर फिक्स है वहां का, मैं कुछ भी इसमें नहीं कर सकता हूं। इसीलिए जब भी कहीं पर कार टर्न होती है तो एक बोर्ड लगा दिया जाता है स्पीड लिमिट, मान ले होता 40 किलोमीटर पर आवर ऐसे कुछ लिखा होता है, ठीक है।
तो यहीं से कैलकुलेट किया जाता है कि आपकी स्पीड की लिमिट है 40 से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। हो सकता है 40 से, भाई 40 तो तब वो लिखते होंगे जब फ्रिक्शन, ये मान लें कि आपके टायर जो है वो गंजे नहीं हैं, वो तो बिल्कुल ठीक ठाक है, और बिल्कुल चिकने हैं और मार उसमें धूल धक्का लगी है, गीली मिट्टी लगी है, तो हो सकता है इस स्पीड में भी आप गिर जाएं। अब हमारे यहाँ इंडिया में अलग की बात है कि 40 लिमिट रखी है तो हम 80 लिमिट से जाते हैं, साला गिरे भला, और गिरती भी नहीं, निकल भी जाती है। <laughs> कहीं कहीं पर कैमरे लगा दिए जाते हैं, यहाँ पे, यहाँ पर हिडन कैमरा लगा होता है, हिडन कैमरा लगा, जैसे आपकी गाड़ी यहाँ निकलेगी कैमरा रीड कर लेता है कि आपकी स्पीड क्या है, और एक दूसरा कैमरा आपकी गाड़ी का नंबर रीड कर लेता है, इसके बाद फट से आपको चालान मिल जाएगा, ठीक है। अब वो एक अलग की बात है कि या तो ऑनलाइन चालान अब तो होने लगा, वरना आगे कोई पुलिस वाला मिलता था, रुको तो बता देते, जानते नहीं हो मैं पी वाजपेयी हूँ, यूट्यूब में atma Academy है, मैं तोप हूँ, तूफान हूँ, और कहता जाओ अच्छा। तो या तो, या तो आप हैं, या तो आप तूफान हो, हमने क्या कहा, या तो आप तूफान हो या तो 100 रुपया 200 रुपया आपकी जेब में हो तो काम चल जाएगा। लेकिन आप अगर फॉरेन कंट्री में हैं, ज़रा सा भी कुछ गड़बड़ करते हैं, अभी हमारा भतीजा गया था दुबई, तो वहाँ थोड़ी गलती हो गई, फट से चालान आ गया उनके ऑनलाइन उसके स्क्रीन पे। ड्राइवर ने कहा बाबूजी मेरी क्या गलती है, आपके भतीजे ने, आपके बेटे ने गड़बड़ किया है, उसको उनको पेमेंट करना पड़ा। यहाँ होता तो फ़ोन मिला देते, <laughs> हाँ, वाजपेयी बोल रहा हूँ, क्या क्या है, हैं? तो ये आपका टॉपिक हो गया, समझ में आ गई बात, नोट करिए।